हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Dharm gyan ka marg में। आज हम बात करेंगे कन्या राशि वालों के लिए 1 से 31 मई 2024 कैसा रहने वाला है, इस महीने क्या बदलने वाला है, हर विषय पर सटीक भविष्यवाणी। लास्ट में बताऊंगी एक अचूक उपाय जिसे करके आप हर परेशानी से छुटकारा पा सकते हैं और आप अपने भविष्य में आगे बढ़ सकते हैं। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए अगर अभी तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही घंटी को जरूर दबाइएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय भोलेनाथ जरूर लिखिएगा इनकी कृपा पाने के लिए। दोस्तों, कन्या राशि वाले कैरियर के दृष्टिकोण से यह महीना ठीक ठाक रहने की प्रबल संभावना है। दसम भाव के स्वामी बुध महाराज सप्तम भाव में अपनी नीच राशि मीन में राहु मंगल के साथ उपस्थित रहेंगे। इससे नौकरी में आपकी मेहनत बढ़ेगी, आपको कठिन परिश्रम करना पड़ेगा, तब जाकर आपको लगेगा कि आपको कुछ प्राप्ति हो रही है। विरोधी भी चारों तरफ से आपको घेरने की पूरी कोशिश करेंगे, इसलिए आपको चतुराई से काम लेना होगा। 10 मई को बुध मेष राशि में अष्टम भाव में आ जाएंगे। यह समय नौकरी में उतार चढ़ाव दिखाई दे सकता है। आपको इस दौरान सावधानी बरतनी होगी ताकि नौकरी हाथ से ना चली जाए। बुध ग्रह महीने के अंतिम दिन 31 तारीख को नवम भाव में आ जाएंगे। यह समय नौकरी में सफलता देगा और आपका किसी अच्छी जगह पर स्थानांतरण भी हो सकता है। छठे भाव के स्वामी शनि महाराज पूरे महीने छठे भाव में ही रहेंगे, जिससे आप कठिन परिश्रम करने से पीछे नहीं हटेंगे और इसी कारण आपकी नौकरी में अपनी मजबूत स्थिति को बनाए रख पाएंगे। व्यापार कर रहे जातकों को सावधानी से काम लेना होगा। सप्तम भाव में राहु, मंगल और बुध एक साथ विराजमान हैं और आपकी राशि में केतु महाराज की उपस्थिति पूरे महीने बनी रहेगी। इससे व्यापार में उथल-पुथल हो सकती है। आपके संबंध आपके व्यवसायिक साझेदार से बिगड़ सकते हैं। उनसे अच्छा व्यवहार करें ताकि आप मिलकर अपने व्यापार की उन्नति के लिए कार्य कर सकें। सप्तम भाव के स्वामी देवगुरु बृहस्पति नवम भाव में बैठे हैं, जिससे व्यापार से संबंधित लंबी यात्राएं व्यापार के लिए हितकारी रहेगी और आपका व्यापार अनेक जगहों पर फैलेगा। यदि आपकी आर्थिक स्थिति को देखा जाए तो आर्थिक दृष्टिकोण से यह महीना कमजोर रहने की संभावना दिखाई दे रही है। छठे भाव में शनि महाराज, सप्तम भाव में राहु, मंगल और बुध तथा अष्टम भाव में शुक्र और बृहस्पति के विराजमान होने के कारण आर्थिक चुनौतियां आपका इंतजार करेगी। आपके खर्चे बेतहाशा रूप से बढ़ेंगे, जिन पर नियंत्रण रखना आपके बस के बाहर होगा। फिर भी आपको निरंतर प्रयास करना होगा।
क्योंकि आमदनी बहुत सामान्य रहेगी। पहले के मुकाबले आपको लगेगा कि यह समय आमदनी में कुछ कमी दिख रहा है, इसलिए आपको अपने खर्चों को ही नियंत्रण में लाने के लिए प्रयास करने होंगे, क्योंकि यदि एक बार वह नियंत्रण में आ गए तो फिर आपकी आर्थिक स्थिति अनुकूल हो सकती है। दूसरे भाव के स्वामी शुक्र महाराज महीने की शुरुआत में अष्टम भाव में रहेंगे, जिससे आप गुप्त माध्यमों से धन व्यय करेंगे और उससे अपने लिए सुख ढूँढने की कोशिश करेंगे। हालाँकि 19 मई को शुक्र आपके नवम भाव में चले जाएँगे और वहाँ पर देवगुरु बृहस्पति से उनकी मुलाकात होगी, जिससे आपको आर्थिक लाभ होने लगेगा। बाजार की चाल को समझकर निवेश करना आपके लिए फायदेमंद रहेगा, लेकिन कोई भी बड़ा जोखिम उठाने से बचें, इससे ज़्यादा नुकसान हो सकता है। यह महीना स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से कम ही अनुकूल दिखाई दे रहा है। आपकी राशि स्वामी बुध महाराज अपनी नीच राशि मीन में राहु और मंगल के साथ विराजमान रहेंगे, जिससे स्वास्थ्य में गिरावट साफ इंगित हो रही है, इसलिए आपको बहुत ज़्यादा सावधानी रखनी होगी। अपने आप को तंदुरुस्त कैसे बनाया जाए, इसके लिए सुबह की सैर करना अच्छा होगा। त्वचा संबंधी समस्याएँ, रक्त से संबंधित समस्याएँ आपको परेशान कर सकती है। शनि महाराज छठे भाव में रहकर आपको परखेंगे। यदि आप आलस्य से भरे रहेंगे तो स्वास्थ्य समस्याएँ बढ़ेगी, अन्यथा आप इन समस्याओं से बाहर निकलेंगे। महीने का उत्तरार्ध स्वास्थ्य समस्याओं में कमी लेकर आ सकता है। यदि प्रेम और वैवाहिक जीवन की बात करें तो यदि आप प्रेम संबंध में हैं तो यह महीना मध्यम रहने की संभावना है। पंचम भाव पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके प्यार को निखारेगी। आप एक दूसरे पर निर्भरता को बढ़ाएँगे और आपका विश्वास भी धीरे धीरे दिन प्रतिदिन बढ़ता चला जाएगा। इससे आप जिनसे प्यार करते हैं उनके काफ़ी निकट आ जाएँगे और अपने रिश्ते को खूबसूरत तरीके से व्यतीत करेंगे। पंचम भाव के स्वामी शनि महाराज छठे भाव में बैठकर द्वादश भाव को देख रहे हैं, जिससे आपके प्रेमी कुछ समय के लिए किसी कार्य के चलते कहीं बाहर जा सकते हैं, जिससे आपको उनकी कमी भी खल सकती है। विवाहित जातकों के लिए यह महीना कमजोर रहने की संभावना है। आपकी राशि में केतु और सप्तम भाव में राहु, मंगल और बुध जैसे ग्रहों का प्रभाव आपसी अहम का टकराव और जुबानी जंग कराने में कोई कमी बाकी नहीं रखेगा, जिससे आप और आपके जीवन साथी के मध्य तनाव बढ़ सकता है और आपका वैवाहिक जीवन परेशानियों में घिर सकता है। आपको इन परिस्थितियों को संभालना होगा ताकि किसी तरह का कोई वाद विवाद ना बढ़े, नहीं तो यह बहुत दूर तक जा सकता है। हालाँकि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि प्रथम भाव पर होने से आप सही निर्णय लेकर समय रहते चीज़ों को संभाल पाएंगे। 10 मई को बुध के मेष राशि में चले जाने से इन परिस्थितियों में थोड़ी कमी आएगी और ससुराल पक्ष से आपकी बातचीत अच्छे से होगी।
यह महीना पारिवारिक तौर पर ठीक ठाक रहने की संभावना है। हालाँकि आपको अपने व्यवहार को नियंत्रण में रखना होगा। आप बहुत जल्दी उत्तेजित हो सकते हैं और ऐसा उत्तेजित होना और क्रोध दिखाना परिवार के लोगों से आपके समन्वय बिगाड़ सकता है। चतुर्थ भाव के स्वामी देवगुरु बृहस्पति नवम भाव में विराजमान हैं, जिससे आप परिवार के साथ किसी तीर्थ यात्रा पर जाने का प्लान भी बना सकते हैं और इससे घर में सुख और शांति का योग बनेगा। आपकी राशि पर देवगुरु बृहस्पति का प्रभाव होने से आप अच्छे निर्णय लेंगे, जिससे परिवार के सदस्यों को किसी तरह की कोई असुविधा नहीं होगी। शुक्र और सूर्य अष्टम भाव में विराजमान हैं और यहाँ से आपके दूसरे भाव को देखते हैं। इसकी वजह से कुटुंब के लोग आपस में एक दूसरे को सम्मान देंगे। थोड़ा अहम का टकराव तो होगा, लेकिन फिर भी घर की स्थिति अच्छी रहेगी। भाई बहनों का व्यवहार कुछ परेशान करेगा, उन्हें कुछ स्वास्थ्य समस्या भी हो सकती है, इसलिए आपका यही फर्ज बनेगा कि आप उनकी देखभाल करें। सारी बातें क्लियर हो गई कि आपको कैसे सावधान रहना है और कहाँ आपको लाभ मिलेगा। अब चलिए जानते हैं क्या उपाय करना चाहिए इन सभी परेशानियों से बचने के लिए और अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए। आपको प्रतिदिन भगवान श्री हरि विष्णु जी की उपासना करना चाहिए। शुक्रवार के दिन गौ माता को गेहूं का सूखा आटा खिलाना चाहिए। श्री बुद्ध देव जी के बीज मंत्र का नियमित जाप करना चाहिए। श्री बजरंग बाण का पाठ करना भी आपके लिए अति उत्तम रहेगा। अगर आप चाहें तो इन सभी उपायों को कर सकते हैं, वरना इसमें से एक दो उपाय करें और भगवान से प्रार्थना करें। इन सभी परेशानियों से बहुत जल्द आपको छुटकारा मिलेगा। देखिए, डरना नहीं है, बल्कि डट के सामना करना है और भगवान से प्रार्थना करनी है। तो आप अपने बिजनेस, व्यापार, अपनी मेहनत के साथ साथ इस उपाय को करें और भगवान से प्रार्थना करें। इस परेशानी का हल बहुत जल्द निकलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।